Hello students, how are you all? I welcome you to Qamar's classes. तो बहुत दिनों बाद मैं आपके लिए फिर से वीडियोस लेकर के आई हूँ और आज हम इसकी शुरुआत करेंगे गोबी, जो कि एक cold desert है। तो ये होता क्या है cold desert का मतलब और ये कहाँ लोकेटेड है? तो गोबी जो है, आप वर्ल्ड मैप में सबसे पहले इसकी लोकेशन जानेंगे तो ये Mongolia और चाइना के बीच में है। ये एशिया कॉन्टिनेंट में है और Mongolia और चाइना के बीच में है इसकी लोकेशन है और ज़्यादातर इसका हिस्सा Mongolia में ही पड़ता है। ठीक है, आप कह सकते हैं कि Mongolia के सदर्न मोस्ट हिस्से में इसके रीजन है और चाइना का आप कह सकते हैं कि चाइना के नॉर्थ वेस्ट में इसके थोड़े से रीजन पाए जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इस वर्ड की। गोबी एक मंगोलियन वर्ड है जिसका मतलब होता है ड्राई लैंडस्केप, यानी कि सूखी भूमि। जी हाँ, क्योंकि अब ये डेजर्ट है तो यहाँ पे इस तरह की भूमि ही मिलेगी। एक बार फिर इसको मैप में समझ लेते हैं। जब मैप में ये क्योंकि काफ़ी बड़ा रीजन है इसलिए इसे काफ़ी अलग-अलग हिस्सों में इको रीजन्स में बांट कर देखा भी जा सकता है। कुछ पूरे ही डेजर्ट है, कुछ सेमी डेजर्ट है, जैसे कि यहाँ पे एक अल्हाशान प्लेटू है जो बहुत ही फेमस प्लेटू है और ये सेमी डेजर्ट है। कहीं पे गोबी लेक्स मिलेंगे, कहीं स्टेप्स मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ टेम्परेचर की। तो ठंडियों में ये इतना कोल्ड, इतना ठंडा हो जाता है कि यहाँ पे जो है बर्फ़ की चादर यहाँ पे, अ, पूरी सैंड dunes के ऊपर बिल्कुल बिछ जाती है। यहाँ का टेम्परेचर बहुत एक्सट्रीम है, यानी कि बहुत ही, अ, बहुत ही हाई भी हो जाता है, 35 डिग्री तक ऊपर चला जाता है 24 घंटे के अंदर और एकदम नीचे भी आ जाता है। अब बात कर लेते हैं क्या इसका कुछ आर्कियोलॉजिकल यानी कि पुरातत्व से कुछ लेना देना है। हाँ जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे fossils यानी कि बहुत सारे पुरातत्व, अ, महत्व वाले चीज़ पाए गए हैं, जिसमें से एक है यहाँ पे डायनासोर के अंडे जो है 1923 में पाए गए थे, उसको डिस्कवर किया गया था। देख लेते हैं कुछ और चीज़ें। अब इसके यहाँ पे, यहाँ पे गोबी के रीजन में हमें ये भी बहुत सारे इसके सबूत मिलते हैं कि यहाँ जो हंटर और गैदरर्स थे, हंटर और गैदरर्स हम जानते हैं न्यूलिथिक पीरियड में जो थे, वो यहाँ पर उनकी कई, अ, ग्राइंडिंग स्टोन्स और टूल्स न्यूलिथिक पीरियड के यहाँ पे मिले हैं इस रीजन में। शबरक, अब जब ज-, इसी तरह का एक न्यूलिथिक पीरियड का एक साइट है शाबराक यूएस, जो कि, अ, Mongolia के साउथ, आप मैप में देखेंगे तो Mongolia के सदर्न हिस्से में ये आपको शाबराक मिलेगा, जहाँ पे माइक्रोलिथिक इंडस्ट्रीज, सेरामिक्स, उनकी पॉटरीज और पॉलिश जो चीज़ें थी वो सब, अ, पुरानी चीज़ें यहाँ से पाई गई हैं। इसके आगे की बात कर लेते हो तो आपको पता है मंगोलियन एम्पायर बहुत ही फेमस रहा है और वहाँ के चंगेज़ खान जो एक आक्रमणकारी था वो भी बहुत, अ, फेमस था। तो यह मंगोल एम्पायर जो है, ये गोबी रीजन जो है मंगोल एम्पायर के अंडर में आता था और एक सिल्क रूट का बहुत बड़ा हिस्सा भी था। Gobi desert के बारे में अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये सिर्फ एक, अ, सैंड ही दो रेगिस्तान रेत से ही भरी है, तो ऐसा नहीं है। रेत यहाँ पे जो है सैंड है वो सिर्फ 5% है, बाकी जगह आपको यहाँ पे रॉक्स मिलेंगे।
अब जैसा कि आपको पता है कि Gobi Desert का लगभग फाइव प्रतिशत हिस्सा जो है वो सैंड यानी कि रेगिस्तान है तो यहाँ आपको सैंड dunes ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो सैंड dunes होते क्या हैं? ये रेत के छोटे या बड़े टीले होते हैं जो कब बनते हैं? जैसे वहाँ पे जब हवाएँ चलती हैं तो उनको रोकने के लिए कोई बैरियर नहीं होता है, वो तो वो क्या करते हैं अपने साथ धूल मिट्टी ये जो सैंड होता है उसको उड़ा के ले जाते हैं एक जगह से दूसरी जगह और कहीं पर जाके डिपॉजिट कर देते हैं। जब ये डिपॉजिशन हो जाता है तो उससे रेत के छोटे या बड़े जो भी हैं टीले बन जाते हैं, इन्हीं को सैंड dunes कहते हैं। तो यहाँ पर आपको बहुत अच्छे अच्छे सैंड dunes देखने को मिलेंगे, लेकिन उनमें से सबसे मेजर अट्रैक्शन जो यहाँ पे लोग देखने आते हैं वो है Khongor sand dunes. Khongor sand dunes actually इतना 12 किलोमीटर चौड़ा और लगभग 180 किलोमीटर जो है लंबा सैंड dunes आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि वर्ल्ड का one of the biggest sand dunes है। अब बात कर लेते हैं यहाँ वेजिटेशन की, तो ऑफकोर्स जो रेगिस्तान में जिस तरह की वेजिटेशन पाई जाती है वो यहाँ भी है। आप यहाँ पे डेजर्ट के भी हैं और थोड़े बहुत स्टेप के भी आपको वेजिटेशन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे काफ़ी तरह के मैमल्स और बर्ड्स और जो स्पीशीज़ है आपको देखने को मिलेगी और उसमें से जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये है खुलन, जिसको कहते हैं खुलन, या फिर आप इसको एशियाई वाइल्ड एस, एशियाई जंगली गधे आप कह सकते हैं। तो ये आप सामने जो पिक्चर देख रहे हैं वो इसी वाइल्ड एस की है, जिसको लोकल भाषा में वहाँ पे खुलन बोला जाता है। इसके अलावा आपको टू हम्प्ट वाले कैमल, बैक्टीरियन कैमल यहीं पर देखने को मिलेंगे। तो सामने ये पिक्चर है जिसमें दो हम्प बने हैं। इसके अलावा यहाँ जो हिली एरियाज़ है या माउंटेन्स है उनके फुट हिल्स में यानी कि निचले इलाके में उनके आपको स्नो लेपर्ड्स देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे दुनिया भर के शौकीन लोग, ट्रैवलर्स, एडवेंचरर्स और टूरिस्ट जो है Gobi Desert को एक्सप्लोर करने, घूमने फिरने और यहाँ पर अपने एडवेंचर के लिए पहुँचते हैं। और यहाँ पे आप अगर आपको कभी मौका मिल जाए तो आप भी यहाँ पे क्या-क्या देख सकते हैं। तो यहाँ पे टूरिस्ट को जो रुकने के लिए जो छोटे-छोटे टेंट्स जो होते हैं, जिस तरह से इंडिया में भी आपने देखा होगा, टेंट्स जो है रात में नाइट स्टे करने के लिए इस तरह से दिए जाते हैं, इसे गैर कहा जाता है अगर मैं ठीक प्रोनाउंस कर रही हूँ तो। इसके अलावा आप यहाँ पे खोंगोर जो सैंड dunes मैंने बताया था कि वर्ल्ड का one of the biggest sand dunes है, यहाँ पे आप चढ़ाई कर सकते हैं। इसके बाद आप शबरक जो मैंने बताया था एक आर्कियोलॉजिकल प्लेस है जहाँ पे fossils काफ़ी मिले हैं, उसमें जा सकते हैं। और यहाँ पे आप दो हम्प वाले कैमल की राइडिंग कर सकते हैं जो आप और कहीं आपको नहीं मिलेगा। इसके अलावा आप कई तरह के स्पीशीज़ यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे एक गुरवंत साइखा नेशनल पार्क है, वो उसका भी आप वो भी इंजॉय कर सकते हैं। तो आप यहाँ बहुत कुछ देख सकते हैं और Gobi Desert जो है एक बहुत ही सुंदर डेजर्ट हम ये कह सकते हैं। तो उम्मीद है आपको सब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी, इससे ज़्यादा शायद आपको पूछा भी नहीं जाएगा। और उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और अपने कमेंट्स भी दीजिए। Thank you and have a nice day.